जय हिंद मित्रों, इस वीडियो में हम अध्ययन करेंगे चुनाव कानून के बारे में, यानी कि इलेक्शन लॉज के बारे में। तो इसमें जन प्रतिनिधित्व अधिनियम 1950, जन प्रतिनिधित्व अधिनियम उन्नीस सौ इक्यावन, परिसीमन अधिनियम 2002, चुनाव संबंधी अन्य जो अधिनियम आए हैं, चुनाव से संबंधित नियमावलियाँ, चुनाव से संबंधित आदेश, ये हम छः चीज़ों का अध्ययन करेंगे। तो जन प्रतिनिधित्व अधिनियम 1950, जिसको रिप्रेजेंटेशन ऑफ पीपल्स एक्ट या शॉर्ट में R O P A, representation of people's act 1950, representation of people's act उन्नीस सौ इक्यावन, परिसीमन आयोग यानी कि डी डीलिमिटेशन कमीशन या डीलिमिटेशन एक्ट 2002 और चुनाव संबंधी जो अन्य अधिनियम आए हैं, चुनाव से संबंधित नियमावलियाँ, चुनाव से संबंधित आदेश, इन छह चीज़ों का अध्ययन करेंगे। तो पहले जन प्रतिनिधित्व अधिनियम रिप्रेजेंटेशन ऑफ पीपल्स एक्ट 1950 का अध्ययन करते हैं। संविधान के अनुच्छेद इक्यासी, संविधान के अनुच्छेद इक्यासी तथा 170 में संसद तथा राज्यों की विधानसभाओं में अधिकतम सीटों की संख्या संबंधी प्रावधान दिए गए हैं। ठीक है, संविधान के अनुच्छेद इक्यासी और 170 में संसद तथा राज्यों की विधानसभाओं में अधिकतम सीटों की संख्या, अधिकतम सीटों की संख्या संबंधी प्रावधान दिए गए हैं। साथ ही उन सिद्धांतों का भी उल्लेख किया गया है जिनके आधार पर लोकसभा तथा राज्यों की विधानसभाओं में सीटों का आवंटन किया जाता है, लेकिन ऐसी सीटों का वास्तविक आवंटन छोड़ दिया गया है जो कि कानून द्वारा प्रदान किया जाता है। फिर से, संविधान के अनुच्छेद इक्यासी और 170 में संसद तथा राज्यों की विधानसभाओं में अधिकतम सीटों की संख्या संबंधी प्रावधान दिए गए हैं। साथ ही उन सिद्धांतों का भी उल्लेख किया गया है जिनके आधार पर लोकसभा तथा राज्यों की विधानसभाओं में सीटों का आवंटन किया जाता है, लेकिन ऐसी सीटों का वास्तविक आवंटन छोड़ दिया गया है जो कि कानून द्वारा प्रदान किया जाता है। उसी प्रकार अनुच्छेद 171 किसी राज्य की विधान परिषद में अधिकतम एवं न्यूनतम सीटों का प्रावधान करता है। तो अनुच्छेद 170 ये विधानसभा में अधिकतम सीटों का प्रावधान करता है, कितना होगा, और यदि उस सीमा को कम या ज़्यादा किया जाएगा तो उसके लिए सिद्धांत क्या होंगे, इसकी बात कही गई है। अनुच्छेद 171 में विधान परिषद में अधिकतम एवं न्यूनतम सीटों का प्रावधान करता है और उन विधियों का भी उल्लेख करता है जिनका उपयोग कर सीटें भरी जाएँगी। लेकिन यहाँ भी ऐसी प्रत्येक विधि से वास्तव में कितनी सीटें भरी जाएँगी, यह कानून पर छोड़ दिया गया है। इस प्रकार जनप्रतिनिधित्व अधिनियम 1950 का अधिनियमन लोकसभा के साथ साथ राज्यों की विधानसभाओं तथा विधान परिषदों में सीटों के आवंटन के उद्देश्य से किया गया। अधिनियम राष्ट्रपति को यह शक्ति प्रदान करता है कि वे चुनाव आयोग से परामर्श करके लोकसभा तथा राज्यों की विधानसभाओं एवं विधान परिषदों की सीटें भरने के लिए विभिन्न चुनाव क्षेत्रों की संख्या को सीमित कर सकते हैं। फिर से, अधिनियम राष्ट्रपति को यह शक्ति प्रदान करता है कि वे चुनाव आयोग से परामर्श करके, है ना, चुनाव आयोग से परामर्श करके लोकसभा तथा राज्यों की विधानसभाओं एवं विधान परिषदों की सीटें भरने के लिए विभिन्न चुनाव क्षेत्रों की संख्या को सीमित कर सकते हैं। अधिनियम पुनः लोकसभा चुनाव क्षेत्रों तथा विधानसभा एवं विधान परिषद चुनाव क्षेत्रों के निर्वाचकों के निबंधन का प्रावधान करता है और ऐसे निबंधन के लिए योग्यताओं एवं अयोग्यताओं का भी, ठीक, यानी कि कौन सी योग्यता होंगी, कौन सी अयोग्यता होंगी, इसका भी नियमन करता है। अधिनियम भी चुनाव के संबंध में निम्नलिखित अन्य प्रावधान करता है, जैसे निर्वाचन अधिकारी, जैसे कि मुख्य निर्वाचन अधिकारी, जिला निर्वाचन अधिकारी, निर्वाचन निबंधन अधिकारी आदि। ये सब रिप्रेजेंटेशन रिप्रेजेंटेशन ऑफ पीपल्स एक्ट 1950 जो है वह विभिन्न प्रकार के चुनाव अधिकारियों के बारे में प्रावधान करता है, जैसे कि मुख्य निर्वाचन अधिकारी, जिला निर्वाचन अधिकारी, निर्वाचन निबंधन अधिकारी, है ना, और भी चीज़ें ऐसे हैं जैसे हम कुछ और नाम बताएँ तो चुनाव अधिकारी, पीठासीन अधिकारी, ये सारे प्रावधान करते हैं। दूसरा, राज्यसभा में संघीय क्षेत्रों के प्रतिनिधियों द्वारा भरी जाने वाली सीटों के बारे में प्रक्रिया का निर्धारण करते हैं। तीसरा, राज्य विधान परिषद के चुनाव के उद्देश्य से स्थानीय प्राधिकारी। चौथा, दीवानी न्यायालयों यानी सिविल कोर्ट को छोड़ देना। ठीक, अब आ गया जनप्रतिनिधित्व अधिनियम उन्नीस सौ इक्यावन, ये इंपॉर्टेंट है। जनप्रतिनिधित्व अधिनियम 1950 में चुनावों से संबंधित सभी प्रावधान नहीं थे, बल्कि इसमें लोकसभा एवं राज्यों की विधानसभाओं के लिए सीटों के आवंटन की तथा चुनाव क्षेत्रों के सीमांकन की व्यवस्था की गई थी। इसके अलावा मतदाता की अर्हता तथा मतदाता सूचियों के निर्माण का भी प्रावधान किया गया था। संसद के दोनों सदनों तथा प्रत्येक राज्य की विधानसभा एवं विधान परिषद के चुनाव इन सदनों के लिए अर्हता एवं अयोग्यता, भ्रष्ट आचरण तथा अन्य चुनाव संबंधी प्रावधान तथा चुनाव संबंधी विवादों पर निर्णय, ये सब बाद में अपनाए जाने वाले <clears throat> उपायों पर छोड़ दिया गया। इसलिए इन बिंदुओं पर प्रावधान करने के लिए जनप्रतिनिधित्व अधिनियम उन्नीस सौ इक्यावन अधिनियमित किया गया। फिर से, संसद के दोनों सदनों तथा प्रत्येक राज्य की विधानसभा एवं विधान परिषद के चुनाव इन सदनों के लिए अर्हता। फिर से, संसद के दोनों सदनों तथा प्रत्येक राज्य की विधानसभा एवं विधान परिषद के चुनाव इन सदनों के लिए अर्हता एवं अयोग्यता, भ्रष्टाचरण तथा अन्य चुनाव संबंधी प्रावधान तथा चुनाव संबंधी विवादों पर निर्णय, ये सब बाद में अपनाए जाने वाले उपायों पर छोड़ दिया गया। इसलिए इन बिंदुओं पर प्रावधान करने के लिए जनप्रतिनिधित्व अधिनियम उन्नीस सौ इक्यावन अधिनियमित किया गया। मोटे तौर पर यह अधिनियम चुनाव विषयों, चुनावी विषयों से संबंधित है, जैसे कि संसद तथा राज्य विधायिकाओं के लिए अर्हताएँ एवं अयोग्यताएँ, आम चुनावों की अधिसूचना, चुनाव संचालन के लिए प्रशासनिक मशीनरी, राजनीतिक दलों का निबंधन, चुनाव संचालन, चुनाव कराने में निम्नलिखित विषय शामिल हैं, जैसे उम्मीदवार का नामांकन, उम्मीदवार और उनके एजेंट, चुनाव की सामान्य प्रक्रिया, मतदान, मत, मतगणना, अनेक स्थानों पर चुनाव, चुनाव परिणामों का प्रकाशन और मनोनयन या नामांकन, संपत्तियों एवं देनदारियों की घोषणा, चुनाव खर्च, ये सारे प्रावधान करते हैं। छठा, मान्यता प्राप्त दलों के उम्मीदवारों के लिए कुछ सामग्री की निःशुल्क आपूर्ति कैसे की जाएगी, ये भी रोपा उन्नीस सौ इक्यावन प्रावधानित करता है। फिर चुनाव संबंधी विवाद, जैसे कानूनी प्रावधान जो चुनाव के दौरान विवाद से जुड़े निम्नलिखित मामलों से संबंधित हैं। उच्च न्यायालयों में चुनाव संबंधी याचिका का प्रस्तुतिकरण, चुनाव याचिका का मुकदमा, चुनाव याचिकाओं को वापस लेना, सर्वोच्च न्यायालय में अपील, लागत के लिए लागत और प्रतिभूति जमानत, costs and security for costs. आठवां, भ्रष्ट आचरण एवं चुनावी अपराध। नौवां, सदस्यों की अयोग्यता संबंधी जाँच से संबंधित निर्वाचन आयोग की शक्तियाँ, उपचुनाव तथा रिक्तियाँ भरने की समय सीमा, चुनाव से जुड़े अन्य अन्य प्रावधान और दीवानी न्यायालयों को छोड़कर। फिर आता है परिसीमन आयोग अधिनियम 2002। भारत के संविधान के अनुच्छेद बयासी, तथा 170 प्रत्येक राज्य को क्षेत्रीय निर्वाचन क्षेत्रों, संसदीय निर्वाचन क्षेत्र एवं विधानसभा क्षेत्रों में बंटवारे तथा पुनर्स्थापन का प्रावधान करते हैं और इसका आधार जनगणना 2001 है। ऐसे प्राधिकार द्वारा जैसा कि संसद कानून द्वारा निर्धारित करें। साथ ही भारत के संविधान के अनुच्छेद 330 तथा 332 लोकसभा तथा राज्यों की विधानसभाओं में अनुसूचित जातियों एवं जनजातियों के लिए आरक्षित सीटों की संख्या का पुनर्निर्धारण का प्रावधान जनगणना 2001 के आधार पर करते हैं। संसदीय एवं विधानसभाई क्षेत्रों का पिछला सीमांकन 1971 के जनगणना पर आधारित है। विभिन्न निर्वाचन क्षेत्रों में देश के विभिन्न भागों में असमान जनसंख्या वृद्धि के साथ साथ किसी एक ही राज्य में लोगों या मतदाताओं का एक स्थान से दूसरे स्थान की ओर सतत अप्रवास, विशेषकर गाँवों से शहरों की ओर का परिणाम यह हुआ है कि एक ही राज्य में निर्वाचन क्षेत्रों के आकार में भारी अंतर है। इस प्रकार परिसीमन अधिनियम 2002 का अधिनियमन एक सीमांकन आयोग के गठन के लिए किया गया, जिसका उद्देश्य 2001 की जनगणना के आधार पर सीमांकन को प्रभावी बनाया जाना था, जिससे कि ऊपर लिखित निर्वाचन क्षेत्रों के आकार में एकरूपता स्थापित की जा सके। फिर चुनाव संबंधी अन्य अधिनियम क्या हैं? तो पहला, संसद अयोग्यता निरोधक अधिनियम उन्नीस सौ उनसठ। संसद अयोग्यता निरोधक अधिनियम उन्नीस सौ उनसठ यह घोषणा करता है कि सरकार के अंतर्गत कतिपय लाभ के पद पदधारक के संसद सदस्य चुने जाने के लिए अयोग्यता नहीं बनेंगे। दूसरा, अनुसूचित जाति तथा अनुसूचित जनजाति आदेश संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ छिहत्तर अनुसूचित जाति एवं अनुसूचित जनजाति की सूची में समावेशन एवं बहिष्करण का प्रावधान करता है। कतिपय जातियों एवं जनजातियों का, ताकि संसदीय एवं विधानसभाई निर्वाचन क्षेत्रों के प्रतिनिधित्व का पुनर्समायोजन संभव हो सके। तीसरा, संघ शासित क्षेत्र अधिनियम उन्नीस दिल्ली राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र सरकार अधिनियम उन्नीस सौ इक्यानबे, राष्ट्रपति एवं उपराष्ट्रपति चुनाव अधिनियम उन्नीस सौ बावन, राष्ट्रपति तथा उपराष्ट्रपति पद के लिए चुनाव से संबंधित कतिपय मामलों का नियमन करना, करता है। फिर चुनाव से संबंधित नियमावलियाँ, एक निर्वाचक का निबंधन नियमावली 1960 मतदाता सूची के निर्माण एवं प्रकाशन का प्रावधान करती है। चुनाव संचालन नियमावली 1961 निष्पक्ष तथा स्वतंत्र संसदीय एवं विधानसभा चुनाव संचालन को सुसाध्य बनाती है। समकालिक सदस्यता निषेध नियमावली 1950 prohibition of simultaneous membership rules 1950 Lok Sabha सदस्य दल बदल के आधार पर अयोग्यता नियमावली उन्नीस सौ पचासी।
राज्यसभा सदस्य दल बदल के आधार पर अयोग्यता नियमावली उन्नीस सौ पचासी। राष्ट्रपति एवं उपराष्ट्रपति चुनाव नियमावली उन्नीस सौ चौहत्तर। लोकसभा सदस्य संपत्तियों एवं देनदारियों की घोषणा नियमावली 2004। राज्यसभा सदस्य संपत्तियों एवं देनदारियों की घोषणा नियमावली 2004। फिर चुनाव से संबंधित आदेश। पहला, चुनाव चिन्ह आरक्षण एवं आवंटन आदेश उन्नीस सौ अड़सठ, संसदीय एवं विधानसभा क्षेत्रों से संबंधित राजनीतिक दलों की मान्यता के लिए चुनाव चिन्हों के ब्यौरे, आरक्षण, विकल्प तथा आवंटन का प्रावधान करता है। दूसरा, राजनीतिक दलों का निबंधन अतिरिक्त जानकारी प्रस्तुतिकरण आदेश उन्नीस सौ बानबे विभिन्न संघों अथवा भारतीय नागरिकों के निकायों द्वारा अतिरिक्त जानकारियाँ प्रस्तुत करने के लिए प्रावधान करता है, जो कि राजनीतिक दल के रूप में चुनाव आयोग से साथ निबंधित होना चाहते हैं। अब देखते हैं चुनाव सुधार क्या क्या हुए। चुनाव सुधार, चुनाव सुधार से संबंधित समितियाँ क्या बनी, एक तो ये। दूसरा, उन्नीस सौ छियानबे के पहले के चुनाव सुधार क्या हुए, उन्नीस सौ छियानबे के चुनाव सुधार क्या थे, उन्नीस सौ छियानबे के बाद के चुनाव सुधार क्या हुए, 2010 से लेकर अब तक के चुनाव सुधार क्या रहे। तो ये तो दो हैं इसमें सी टाइमलाइन बाउंड्री कह लें, एक उन्नीस सौ छियानबे के पहले के चुनाव सुधार, एक उन्नीस सौ छियानबे के चुनाव सुधार, एक उन्नीस सौ छियानबे के बाद के चुनाव सुधार, फिर 2010 के बाद के चुनाव सुधार, ये पाँच हैं। तो चुनाव सुधार से संबंधित समितियां करीब चौदह समितियां बनी हैं चुनाव सुधार से संबंधित, उनके नाम खाली देख लें। विभिन्न समितियों एवं आयोगों ने, तो समितियां क्या क्या, विभिन्न समितियों एवं आयोगों ने हमारी चुनाव प्रणाली एवं चुनाव मशीनरी के साथ साथ चुनाव प्रक्रिया की जांच की है और सुधार के सुझाव दिए हैं। इन समितियों और आयोगों के नाम हैं, पहला, चुनाव कानूनों में संशोधन पर संयुक्त संसदीय समिति उन्नीस सौ इकहत्तर बहत्तर। तारकुंडे समिति का गठन जयप्रकाश नारायण ने अपने संपूर्ण क्रांति आंदोलन के दौरान 1974 में किया था। इस गैर सरकारी समिति ने 1975 में अपनी रिपोर्ट दी थी। फिर चुनाव तीसरा, चुनाव सुधार के लिए दिनेश गोस्वामी समिति 1990। चौथा, अपराध और राजनीति के बीच के साठगांठ के जांच करने के लिए वोहरा समिति। तो वोहरा समिति जो है उन्नीस सौ तिरानबे में गठित हुआ था, अपराध और राजनीति के बीच के साठगांठ की जांच करने के लिए।
चुनाव सुधार पर भारत के निर्वाचन आयोग की सिफारिशें उन्नीस सौ अट्ठानबे। चुनाव खर्च सरकार द्वारा वहन करने पर इंद्रजीत गुप्ता समिति उन्नीस सौ अट्ठानबे। चुनाव कानूनों में सुधार पर भारत के विधि आयोग की एक सौ सत्तरवीं रिपोर्ट उन्नीस सौ निन्यानवे। संविधान के कामकाज की समीक्षा करने के लिए राष्ट्रीय आयोग 2000 2002। एम एन वेंकटचलैया इस आयोग के अध्यक्ष थे। प्रस्तावित चुनाव सुधारों पर भारत का चुनाव आयोग की रिपोर्ट 2004। शासन में नैतिकता के सवाल पर भारत सरकार के दूसरे प्रशासनिक सुधार आयोग की रिपोर्ट 2007। वीरप्पा मोइली इस आयोग के अध्यक्ष थे। चुनाव कानूनों एवं चुनाव सुधारों से जुड़े तमाम सवालों को देखने के लिए 2010 में गठित तनखा समिति यानी कोर समिति। आपराधिक कानून में संशोधन पर जे एस वर्मा समिति की रिपोर्ट 2013। भारतीय विधि आयोग की निर्वाचन निरर्हताएं पर दो सौ चौवालीसवीं रिपोर्ट 2014। चुनाव सुधार 2015 पर भारत के दो सौ पचपनवें विधि आयोग की रिपोर्ट। ये सारी समितियों एवं आयोगों की अनुशंसाओं के आधार पर चुनाव प्रणाली, चुनाव मशीनरी, चुनाव प्रक्रिया, चुनाव प्रणाली, चुनाव मशीनरी और चुनाव प्रक्रिया में कई सुधार किए गए। चार भागों में बांटकर इनका अध्ययन किया जा सकता है। उन्नीस सौ छियानवे के पहले के चुनाव सुधार, उन्नीस सौ छियानवे का चुनाव सुधार, उन्नीस सौ छियानवे के बाद के चुनाव सुधार और 2010 से अब तक के चुनाव सुधार। तो पहला है उन्नीस सौ छियानवे से पहले के चुनाव सुधार, नीचे में पहले के चुनाव सुधार, जैसे कि वोट देने की आयु की आयु को घटाया गया, चुनाव आयोग में प्रतिनियुक्ति, प्रस्तावकों की संख्या में वृद्धि, इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन यूज़ किया गया, उन्नीस सौ छियानवे के पहले का सुधार है यह। बूथ कब्जा, मतदाता फोटो पहचान पत्र ई पी I C, ये कुछ सुधार हैं, विस्तार से देखें। वोट देने की आयु घटाना, पता है कि इकसठवां संविधान संशोधन अधिनियम 1988 आया था राजीव गांधी के टाइम पर, जो कि 28 मार्च उन्नीस सौ नवासी में लागू हुआ था, जिसमें वोट देने की आयु को घटाया गया, 21 वर्ष से घटाकर 18 वर्ष कर दिया गया। प्रतिनिधित्व से वंचित देश के युवाओं को अपनी भावनाओं को प्रकट करने का अवसर प्रदान करने और चुनाव प्रक्रिया का हिस्सा बनने में मदद करने के उद्देश्य से ऐसा किया गया। फिर चुनाव आयोग में प्रतिनियुक्ति उन्नीस सौ नवासी में प्रावधान किया गया कि चुनावों के लिए मतदाता सूची बनाने, पुनरीक्षण एवं संशोधन करने के कामों में जो पदाधिकारी एवं कर्मचारी कार्यरत रहेंगे, उन्हें यह काम करते रहने की अवधि तक चुनाव आयोग में प्रतिनियुक्ति माना जाएगा, प्रतिनियुक्त माना जाएगा। इस अवधि के दौरान ये कर्मचारी चुनाव आयोग के नियंत्रण, देखरेख एवं अनुशासन के अधीन रहेंगे। फिर प्रस्तावकों की संख्या में वृद्धि की गई। उन्नीस सौ नवासी में राज्यसभा एवं राज्यों की विधान परिषदों के चुनाव के लिए नामांकन पत्रों पर प्रस्तावक के रूप में हस्ताक्षर करने वाले निर्वाचकों की संख्या बढ़ाकर चुनाव क्षेत्र के कुल निर्वाचकों का 10 प्रतिशत या ऐसे 10 निर्वाचक जो कम हों कर दिया गया। ऐसा व्यर्थ के उम्मीदवारों को चुनाव लड़ने से रोकने के लिए किया गया। फिर इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन, उन्नीस सौ नवासी में चुनावों में इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन ईवीएम के इस्तेमाल की व्यवस्था की गई। प्रयोग के तौर पर पहली बार ईवीएम का इस्तेमाल उन्नीस सौ अट्ठानबे में राजस्थान, मध्य प्रदेश, दिल्ली विधानसभा के चुनाव में हुआ। उन्नीस सौ निन्यानवे के गोवा विधानसभा चुनाव में पहली बार ईवीएम का पूरे राज्य में इस्तेमाल हुआ। तो ये बूथ कब्जा, उन्नीस सौ नवासी में बूथ कब्जा होने पर चुनाव स्थगित करने या रद्द करने का प्रावधान किया गया। बूथ कब्जे में शामिल हैं मतदान केंद्र पर कब्जा कर लेना और अधिकारियों से मतपत्र या वोटिंग मशीन सरेंडर करा लेना। दूसरा, मतदान केंद्र को अपने कब्जे में ले लेना और सिर्फ अपने समर्थकों को वोट डालने की इजाज़त देना। तीसरा, किसी भी मतदाता को पहचान केंद्र, मतदान केंद्र पर जाने को लेकर धमकाना और रोकना तथा मतगणना केंद्र पर कब्जा कर लेना। फिर अगला है मतदाता फोटो पहचान पत्र ईपीआईसी। चुनाव आयोग द्वारा मतदाता फोटो पहचान पत्र के उपयोग से निश्चित ही चुनाव प्रक्रिया सरल, सुचारू और त्वरित होगी। चुनावों में फर्जी मतदाता और किसी के बदले मत डालने की प्रथा को रोकने के लिए चुनावों में फर्जी मतदाता या किसी के बदले मत डालने की प्रथा को रोकने के लिए देश भर में मतदाताओं को फोटो पहचान पत्र जारी करने के लिए वर्ष उन्नीस सौ तिरानबे में चुनाव आयोग द्वारा एक निर्णय लिया गया था। पंजीकृत मतदाताओं को ईपीआईसी जारी करने के लिए मतदाता सूची आधार होता है। फिर आता है कि उन्नीस सौ छियानबे के चुनाव सुधार क्या हुए। 1990 में वीपी सिंह के नेतृत्व वाली राष्ट्रीय मोर्चा की सरकार ने तत्कालीन कानून मंत्री दिनेश गोस्वामी की अध्यक्षता में चुनाव सुधार समिति का गठन किया। समिति से चुनाव प्रणाली का विस्तार से अध्ययन करने और प्रणाली की कमियों को दूर करने के लिए अपने सुझाव देने को कहा गया।
समिति ने 1990 में ही अपनी रिपोर्ट दे दी और चुनाव सुधार के कई सुझाव दिए। इनमें से कुछ अनुशंसाएँ उन्नीस सौ छियानबे में लागू की गईं, जैसे कि और कानून आया जन प्रतिनिधित्व संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ छियानबे, उसमें से उम्मीदवारों के नामों को सूचीबद्ध करना, उम्मीदवार जो हैं उनके नामों को सूचीबद्ध करना। उम्मीदवारों के नामों को सूचीबद्ध करने के लिए चुनाव लड़ने वाले उम्मीदवारों को तीन वर्गों में बांट, बांटा जाएगा। ये वर्ग हैं मान्यता प्राप्त राजनीतिक दलों के उम्मीदवार, पंजीकृत गैर मान्यता प्राप्त राजनीतिक दलों के उम्मीदवार और अन्य यानी निर्दलीय उम्मीदवार। चुनाव लड़ने वाले उम्मीदवारों की सूची और मतपत्र में उनके नाम अलग-अलग उपरोक्त क्रम में रखेंगे, रहेंगे तथा सभी वर्गों में नामों को वर्ण क्रमानुसार रखा जाएगा। अगला, राष्ट्रीय गौरव का अनादर करने पर, राष्ट्रीय गौरव का अनादर करने पर अयोग्य घोषित करने का कानून है। बहुत बढ़िया। राष्ट्रीय गौरव अपमान निरोधक अधिनियम उन्नीस सौ इकहत्तर, राष्ट्रीय गौरव अपमान निरोधक अधिनियम उन्नीस सौ इकहत्तर के तहत निम्नलिखित अपराधों के लिए सजा प्राप्त व्यक्ति छह साल तक लोकसभा और राज्य विधानसभा का चुनाव लड़ने के लिए अयोग्य होगा। पहला, राष्ट्रीय झंडे के अनादर का अपराध, भारत के संविधान का अनादर करने का अपराध, राष्ट्रगान गाने से रोकने का अपराध। देखिए, राष्ट्रगान गाने से रोकने का अपराध, ये सारे उन्नीस सौ इकहत्तर के कानून हैं जब इंदिरा गांधी भारत की प्रधानमंत्री थीं। अगला, शराब बिक्री पर प्रतिबंध, मतदान खत्म होने की अवधि के 48 घंटे पहले तक मतदान केंद्र के इलाके में किसी दुकान, खाने की जगह, होटल या किसी भी सार्वजनिक या निजी स्थल में किसी तरह की शराब या नशीले पेय नहीं बेचा या बांटा जा सकता। एक कानून है ये कि शराब बिक्री पर प्रतिबंध संबंधी कानून क्या है चुनाव के टाइम पर कि मतदान खत्म होने की अवधि के 48 घंटे पहले तक, मतदान खत्म होने की, होने की अवधि के 48 घंटे पहले तक, मतदान खत्म होने की अवधि के 48 घंटे पहले तक मतदान केंद्र के इलाके में, अच्छा माने उसके पहले कर सकते हैं लेकिन दो दिन पहले तक नहीं कर सकते हैं। मतदान खत्म होने, मतदान खत्म होने की अवधि के 48 घंटे पहले तक मतदान केंद्र के इलाके में किसी दुकान, खाने की जगह, होटल या किसी भी सार्वजनिक या निजी स्थल में किसी तरह के शराब या नशीले पेय नहीं बेचा या बांटा जा सकता। अगला सुधार है प्रस्तावकों की संख्या में। लोकसभा या विधानसभा का चुनाव लड़ने वाला व्यक्ति अगर किसी मान्यता प्राप्त राजनीतिक दल का उम्मीदवार नहीं है तो उसके नामांकन पत्र पर क्षेत्र के 10 पंजीकृत मतदाताओं के हस्ताक्षर प्रस्तावक के रूप में होने चाहिए। <clears throat> अगर उम्मीदवार किसी मान्यता प्राप्त दल का है तो सिर्फ एक प्रस्तावक की ज़रूरत होगी। ऐसा व्यर्थ के लोगों को चुनाव लड़ने से रोकने के लिए किया गया था। खैर 10 प्रस्तावक कोई बड़ी बात नहीं है। ये नियम आने के बाद भी व्यर्थ उम्मीदवार आ सकते हैं। अगला, उम्मीदवार की मृत्यु। चुनाव लड़ लड़ रहे किसी उम्मीदवार का निधन मतदान के पूर्व हो जाने पर पहले चुनाव रद्द कर दिया जाता था और उसके बाद उस क्षेत्र में फिर से चुनाव प्रक्रिया शुरू होती थी। लेकिन अब मतदान के पूर्व चुनाव लड़ रहे किसी उम्मीदवार का निधन हो जाने पर चुनाव रद्द नहीं होता। हालाँकि मान्यता प्राप्त राजनीतिक दल के उम्मीदवार का निधन होने की स्थिति में उस दल को सात दिनों के अंदर दूसरा उम्मीदवार देने का विकल्प दिया जाता है। अगला सुधार, उपचुनाव की सीमा, समय सीमा। संसद या राज्य विधानमंडल के किसी सदन की सीट खाली होने के छह महीने के अंदर उपचुनाव कराना होगा, लेकिन यह व्यवस्था दो स्थितियों में लागू नहीं होती है। पहला, जिस सदस्य की खाली जगह भरी जानी है उसका कार्यकाल अगर एक साल से कम अवधि का बचा हुआ हो। अच्छा, दूसरा, जब चुनाव आयोग केंद्र सरकार से सलाह मशविरा कर यह सत्यापित करे कि निर्धारित अवधि के अंदर उपचुनाव कराना कठिन है। अगला सुधार, मतदान के दिन कर्मचारियों का अवकाश। किसी भी व्यवसाय, व्यापार, उद्योग या अन्य संस्थान में कार्यरत पंजीकृत मतदाता को मतदान के दिन वैतनिक अवकाश मिलेगा। अवैतनिक अवकाश नहीं, वैतनिक अवकाश मिलेगा। यह नियम दैनिक वेतन भोगी कर्मचारियों पर भी लागू होगा। हालाँकि यह नियम वैसे मतदाताओं पर नहीं लागू होगा जिसकी अनुपस्थिति से वह जिस रोजगार में लगा है उसे खतरा या अत्यधिक नुकसान होता हो।
फिर दो से अधिक चुनाव क्षेत्रों से चुनाव लड़ने पर प्रतिबंध संबंधी नियम। एक साथ हो रहे आम चुनाव या उपचुनाव में कोई उम्मीदवार लोकसभा या विधानसभा की दो से अधिक सीटों से चुनाव नहीं लड़ सकता। हाँ, दो पे लड़ सकता है। जैसे राहुल गांधी जब लगा कि यहाँ से हार जाएँगे अमेठी से, तो वायनाड से भी लड़ लिए थे। तो दो सीटों से लड़, लड़ा जा सकता है, लेकिन दो से अधिक चुनाव क्षेत्रों से चुनाव लड़ने पर प्रतिबंध है। तो एक साथ हो रहे आम चुनाव या उपचुनाव में कोई उम्मीदवार लोकसभा या विधानसभा की दो से अधिक सीटों से चुनाव नहीं लड़ सकता। ऐसा ही प्रतिबंध राज्यसभा और राज्यों की विधान परिषद के द्विवार्षिक या उपचुनाव पर भी लागू होता है। फिर हथियार पर हथियार पर रोक। <clears throat> किसी मतदान केंद्र के आसपास किसी तरह के हथियार के साथ जाना संज्ञेय अपराध है, लेकिन यह व्यवस्था निर्वाचन पदाधिकारी, मतदान अधिकारी, मतदान पदाधिकारी, किसी पुलिस अधिकारी या मतदान केंद्र पर शांति व्यवस्था कायम करने के लिए बहाल किसी अन्य व्यक्ति पर लागू नहीं होता है। अगला, चुनाव प्रचार की अवधि में कमी। नामांकन वापस लेने की आखिरी तिथि और मतदान की तिथि के बीच का न्यूनतम अंतराल 20 दिनों से घटाकर 14 दिन कर दिया गया है। अब देखते हैं कि उन्नीस सौ छियानवे के बाद के चुनाव सुधार क्या रहे। तो राष्ट्रपति एवं उपराष्ट्रपति का चुनाव। 1977 में राष्ट्रपति का चुनाव लड़ने के लिए प्रस्तावक एवं समर्थक निर्वाचकों की संख्या 10 से बढ़ाकर 50 कर दी गई। इसी तरह उपराष्ट्रपति पद के लिए यह संख्या पाँच से बढ़ाकर 20 कर दी गई। साथ ही निरर्थक उम्मीदवारों को रोकने के लिए दोनों पदों का चुनाव लड़ने के लिए जमानत की राशि ढाई हज़ार रुपये से बढ़ाकर पंद्रह हज़ार रुपये कर दी गई। अगला, चुनाव ड्यूटी के लिए कर्मचारियों को बुलाना। उन्नीस सौ अट्ठानबे में यह व्यवस्था की गई कि स्थानीय शासन, राष्ट्रीयकृत बैंकों, विश्वविद्यालयों, जीवन बीमा निगम, लोक उपक्रमों एवं सरकारी सहायता पाने वाले दूसरे संस्थानों के कर्मचारियों को चुनाव ड्यूटी पर तैनात करने के लिए बुलाया जा सकता है। अगला, डाक मतपत्र के जरिए वोट डालना। 1999 में कुछ खास तरह के मतदाताओं के लिए डाक मतपत्र के जरिए वोट देने की व्यवस्था की गई। चुनाव आयोग सरकार के साथ सलाह मशवरा कर किसी भी श्रेणी के व्यक्ति को इस सुविधा के लिए अधिसूचित कर सकता है और इस तरह अधिसूचित व्यक्ति अपने चुनाव क्षेत्र में डाक मतपत्र के जरिए वोट डालेगा, वह किसी अन्य तरीके से वोट नहीं दे सकता।
अगला, प्रॉक्सी के जरिए वोट देने की सुविधा। 2003 में सशस्त्र सेना में कार्यरत वोटरों और ऐसे सशस्त्र बल में कार्यरत लोगों को जहां सेना अधिनियम लागू होता है को प्रॉक्सी के जरिए वोट देने का विकल्प चुनने की सुविधा उपलब्ध कराई गई। ऐसे वोटर जो प्रॉक्सी के जरिए वोट डालना चाहते हैं उन्हें निर्धारित प्रपत्र में अपना प्रॉक्सी नियुक्त करना होगा और इसकी सूचना अपने निर्वाचन क्षेत्र के चुनाव अधिकारी को देनी होगी। अगला सुधार, उम्मीदवारों द्वारा आपराधिक इतिहास, संपत्ति आदि की घोषणा। 2003 में चुनाव आयोग ने संसद या राज्य विधानमंडल का चुनाव लड़ने के इच्छुक उम्मीदवारों को अपने नामांकन पत्र के साथ ये सारी जानकारियाँ देनी होंगी। पांच जानकारियाँ। क्या उम्मीदवार को पहले कभी किसी आपराधिक मामले में सजा मिली है या निर्दोष करार दिया गया है या रिहा किया गया है? क्या उसे कैद की सजा या जुर्माना हुआ है? ये सारी चीज़ें। दूसरा, नामांकन पत्र दाखिल करने के छह महीने पहले क्या उम्मीदवार किसी लंबित मामले का अभियुक्त है जिसमें दो साल या इससे अधिक अवधि की कैद की सजा हो सकती है और उस मामले में अभियोग दाखिल हो चुका है या कोर्ट द्वारा संज्ञान लिया गया है? अगर ऐसा है तो इसका विवरण दाखिल करें। तीसरा, उम्मीदवार, उसकी पत्नी या पति और आश्रितों की संपत्ति, अचल चल, बैंकों में जमा राशि आदि का विवरण देना। चौथा, देनदारी अगर हो, खासकर क्या किसी सरकारी वित्तीय संस्थान या सरकार का बकाया है। पांचवा, उम्मीदवार की शैक्षणिक योग्यता। शपथ पत्र में कोई गलत जानकारी देना अब चुनावी अपराध है। ठीक है। अगला सुधार, राज्यसभा चुनाव में बदलाव। 2003 में राज्यसभा चुनाव से संबंधित बदलाव दो किए गए। राज्यसभा चुनाव लड़ने वाले उम्मीदवार की आवासीय अर्हता हटा ली गई। तो आवासीय अर्हता हटा ली गई। इसके पहले उम्मीदवार को जिस राज्य से निर्वाचित होना होता था उसे वहां का मतदाना मतदाता होना जरूरी होता था। अब उसका देश के किसी संसदीय क्षेत्र का वोटर होना पर्याप्त होगा। दूसरा, राज्यसभा चुनाव में गुप्त मतदान की जगह खुला मतदान शुरू किया गया। ऐसा राज्यसभा चुनाव के दौरान क्रॉस वोटिंग पर रोक लगाने एवं पैसे के खेल को समाप्त करने के लिए किया गया। नई व्यवस्था में राजनीतिक दल के निर्वाचक को मतपत्र पर मुहर लगाने के बाद अपनी पार्टी के नामित एजेंट को मतपत्र दिखाना होता है। अगला सुधार, यात्रा व्यय की छूट। 2003 के प्रावधान के अनुसार राजनीतिक दल का चुनाव प्रचार करने वाले नेताओं का यात्रा व्यय उम्मीदवार के चुनाव खर्च में नहीं शामिल किया जाएगा। अगला, मतदाता सूची आदि की निःशुल्क आपूर्ति।
2003 के प्रावधान के अनुसार सरकार लोकसभा तथा विधानसभा चुनाव में मान्यता प्राप्त राजनीतिक दलों के उम्मीदवारों को मतदाता सूची की प्राप्ति मतदाता सूची की प्रति तथा आवश्यक सामग्री निःशुल्क उपलब्ध कराएगी। साथ ही चुनाव आयोग को संबंधित चुनाव क्षेत्र के मतदाताओं या मान्यता प्राप्त राजनीतिक दलों के उम्मीदवारों को निर्धारित सामग्री उपलब्ध करानी होगी। अगला सुधार, राजनीतिक दलों को चंदा लेने की स्वतंत्रता। 2003 में राजनीतिक दलों को किसी व्यक्ति या सरकारी कंपनी छोड़कर बाकी किसी कंपनी से कोई भी राशि स्वीकार करने की स्वतंत्रता थी। अब आयकर में राहत का दावा करने के लिए उन्हें बीस हज़ार रुपये से अधिक के हर चंदे की जानकारी चुनाव आयोग को देनी होगी। साथ ही चंदे के रूप में दी गई रकम पर कंपनी को भी आयकर में छूट मिलेगी। अगला सुधार, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया पर समय का आवंटन। 2003 के प्रावधान के तहत किसी मुद्दे को दिखाने या प्रचारित करने या जनता को संबोधित करने के लिए चुनाव आयोग राजनीतिक दलों को के राजनीतिक दलों को केबल टेलीविज़न नेटवर्क तथा दूसरे इलेक्ट्रॉनिक मीडिया पर समान रूप से समय आवंटित करेगा। यह आवंटन पिछले चुनाव में मान्यता प्राप्त राजनीतिक राजनीतिक दलों की उपलब्धियों के आधार पर होगा। फिर ईवीएम में ब्रेल ब्रेल साइनेज, है ना, ब्रेल लिपि को शुरू करना। आयोग को दृष्टिहीन मतदाताओं द्वारा किसी सहायक के बिना मतदान करने के लिए उन्हें सुविधा प्रदान करने हेतु ब्रेल लिपिबद्ध ईवीएम को शुरू करने के लिए दृष्टिहीनों के विभिन्न संघों से अभ्यावेदन प्राप्त हुआ है। आयोग ने विस्तृत रूप में इस प्रस्ताव पर विचार किया और वर्ष 2004 में हुए आंध्र प्रदेश की आसिफ नगर विधानसभा में उपचुनाव के दौरान ईवीएम में ब्रेल फीचर डालने की कोशिश की। वर्ष 2008 में विधानसभा चुनावों के दौरान राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र दिल्ली में भी इसका प्रयास किया गया था। आयोग ने पंद्रहवें लोकसभा चुनावों 2009 और साथ ही साथ कतिपय राज्यों में विधानसभा चुनावों के दौरान इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीनों में ऐसा ही ब्रेल फीचर डाला था। अब अगला है 2010 से लेकर अब तक के चुनाव सुधार ऑनवर्ड्स। पहला, एग्जिट पोल पर प्रतिबंध। 2009 के प्रावधान के अनुसार लोकसभा और राज्य विधानसभाओं के चुनाव के दौरान एग्जिट पोल करने और उसके परिणामों को प्रकाशित करने पर रोक लगाई गई है। इस तरह चुनाव आयोग द्वारा अधिसूचित अवधि के दौरान कोई व्यक्ति कोई एग्जिट पोल नहीं करा सकता तथा प्रिंट या इलेक्ट्रॉनिक मीडिया या किसी और तरीके से उस पोल के परिणामों को प्रकाशित प्रचारित नहीं कर सकता।
एग्जिट पोल का मतलब <clears throat> जनमत सर्वेक्षण है कि वोटरों ने किस तरह वोट किया है या फिर चुनाव में सभी वोटरों ने किस राजनीतिक दल या उम्मीदवार के बारे में क्या सोचा है, इसे कहते हैं एग्जिट पोल। फिर से एग्जिट पोल का मतलब जनमत सर्वेक्षण है कि वोटरों ने किस तरह वोट किया है या फिर चुनाव में सभी वोटरों ने किसी राजनीतिक दल या उम्मीदवार के बारे में क्या सोचा है। अगला सुधार, अयोग्य घोषित कराने के लिए मामला दर्ज कराने की समय सीमा। 2009 में भ्रष्ट तरीका अपनाने वाले व्यक्ति को अयोग्य करार देने की प्रक्रिया सरल बनाने का प्रावधान किया गया। इसमें भ्रष्ट तरीका अपनाने का दोषी पाए गए व्यक्ति को अयोग्य करार देने के लिए उसके मामले को तीन माह के अंदर राष्ट्रपति के पास पेश करने का समय अधिकृत अधिकारी को दिया गया। अगला, भ्रष्ट तरीके के घेरे में सभी अधिकारी। 2009 में सभी अधिकारियों, चाहे वे सरकारी सेवा में हों या चुनाव आयोग द्वारा चुनाव संचालित कराने के लिए प्रतिनियुक्त किए गए हों, को किसी उम्मीदवार से चुनाव में उसकी जीत की संभावनाएँ बढ़ाने के लिए किसी तरह की मदद लेने पर भ्रष्ट तरीका अपनाने के घेरे में लेने का प्रावधान किया गया। फिर अगला सुधार है जमानत की राशि में बढ़ोतरी। 2009 में लोकसभा चुनाव लड़ने वाले उम्मीदवारों द्वारा जमा की जाने वाली जमानत की राशि सामान्य कोटि के उम्मीदवारों के लिए दस हज़ार से बढ़ाकर पच्चीस हज़ार, दस हज़ार से बढ़ाकर पच्चीस हज़ार और अनुसूचित जाति अनुसूचित जनजाति के उम्मीदवारों के लिए पाँच हज़ार से बढ़ाकर बारह हज़ार रुपये कर दी गई। इसी तरह राज्य विधानसभा का चुनाव लड़ने वाले सामान्य कोटि के उम्मीदवारों की जमानत राशि पाँच हज़ार से बढ़ाकर दस हज़ार और अनुसूचित जाति अनुसूचित जनजाति के उम्मीदवारों के लिए ढाई हज़ार से पाँच हज़ार रुपये कर दी गई। ऐसा अगंभीर उम्मीदवारों की संख्या बढ़ने से रोकने के लिए किया गया। अगंभीर उम्मीदवारों की संख्या बढ़ने से रोकने के लिए किया गया। जिला में अपीलीय अधिकारी। 2009 में मतदा मतदाता निबंधन पदाधिकारी के किसी आदेश के खिलाफ सुनवाई के लिए जिला में अपीलीय अधिकारी की नियुक्ति का प्रावधान किया गया। पहले ऐसे शिकायतों की सुनवाई राज्य के मुख्य चुनाव अधिकारी किया करते थे। इस तरह मतदाता सूची को अद्यतन करने के क्रम में किसी क्षेत्र के मतदाता निबंधन पदाधिकारी के किसी आदेश के खिलाफ जिला दंडाधिकारी या अतिरिक्त जिला दंडाधिकारी या कार्यपालक दंडाधिकारी या जिला समाहर्ता या समान स्तर के किसी अन्य अधिकारी के पास अपील की जाएगी। इसके आगे जिला दंडाधिकारी या अतिरिक्त जिला दंडाधिकारी के किसी आदेश के खिलाफ राज्य के मुख्य चुनाव अधिकारी के पास अपील होगी।
फिर अगला सुधार है, विदेशों में रहने वाले भारतीयों को वोट का अधिकार। 2010 में विभिन्न कारणों से विदेशों में रहने वाले भारतीयों को वोट का अधिकार प्रदान करने का प्रावधान किया गया। इसके अनुसार भारत का हर नागरिक जिसका नाम मतदाता सूची में शामिल नहीं है, जिसने किसी दूसरे देश की नागरिकता नहीं ग्रहण की है और जो नौकरी, शिक्षा या किसी अन्य कारणों से भारत के अपने सामान्य निवास के बजाय विदेश में रहा है, चाहे अब चाहे अस्थायी रूप से या नहीं, अपना नाम अपने संसदीय या विधानसभा क्षेत्र जो उसके पासपोर्ट में अंकित है की मतदाता सूची में दर्ज करा सकता है। अगला, मतदाता सूची में ऑनलाइन नामांकन। वर्ष 2013 में मतदाता सूची में नामा, नामांकन के लिए ऑनलाइन फाइलिंग के लिए एक प्रावधान किया गया था। इस उद्देश्य के लिए केंद्र सरकार ने चुनाव आयोग से परामर्श कर नियम बनाए, जिन्हें मतदाता पंजीकरण संशोधन नियम 2013 के नाम से जाना जाता है। इन नियमों ने मतदाता पंजीकरण नियम 1960 में कतिपय संशोधन किया। फिर नोटा एन ओ टी ए विकल्प शुरू करना। उच्चतम न्यायालय के निर्देशों के अनुसार चुनाव आयोग ने उपर्युक्त में से कोई नहीं के लिए मतदाता पत्रों ईवीएम मशीनों में प्रावधान किया ताकि मतदान केंद्र तक आने वाले मतदाता चुनाव में खड़े हुए किसी भी उम्मीदवारों में से किसी को चुनने का फैसला न करने वाले अपने मतदान की गोपनीयता को बनाए रखते हुए ऐसे उम्मीदवारों को मत नहीं डालने के अपने अधिकार का प्रयोग कर सकें। फिर से उच्चतम न्यायालय के निर्देशों के अनुसार चुनाव आयोग ने उपर्युक्त में से कोई नहीं, उपर्युक्त में से कोई नहीं, यानी NOTA, none of the above, मतदाता पत्रों ईवीएम मशीनों में प्रावधान किया ताकि मतदान केंद्र तक आने वाले मतदाता चुनाव में खड़े किसी भी उम्मीदवार में से किसी को चुनने का फैसला न करने वाले अपने मतदान की गोपनीयता को बनाए रखते हुए ऐसे उम्मीदवारों को मत नहीं डालने के अपने अधिकार का प्रयोग कर सकें। नोटा के लिए प्रावधान को 2013 में राज्य विधानसभाओं के आम चुनाव से ही लागू कर दिया गया और सोलहवीं लोकसभा 2014 के लिए आम चुनावों के साथ वर्ष 2014 में राज्य विधानसभा चुनावों में जारी रहा। अगर नोटा के पक्ष में मत देने वाले मतदाताओं की संख्या किसी भी उम्मीदवार को मिले मतों से अधिक है, तब भी जिस उम्मीदवार को सबसे अधिक मत मिले उसे ही निर्वाचित घोषित किया जाएगा। ये चीज़ अगर नोटा के पक्ष में मत देने वाले मतदाताओं की संख्या किसी भी उम्मीदवार को मिले मतों से अधिक है, तब भी जिस उम्मीदवार को सबसे अधिक मत मिले उसे ही निर्वाचित घोषित किया जाएगा। फिर वीवीपैट से संबंधित सुधार, voter verifiable paper audit trail, VVPAT, voter verifiable paper audit trail, voter verifiable Paper audit trail, paper audit trail तो voter verifiable paper audit trail की शुरुआत। वीवीपीएटी ईवीएम से जुड़ी एक स्वतंत्र प्रणाली है जो मतदाताओं को अनुमति देती है कि वे यह सत्यापित कर सकें। देखो, वीवीपैट ईवीएम से जुड़ी एक स्वतंत्र प्रणाली है जो मतदाताओं को अनुमति देती है कि वे यह सत्यापित कर सकते हैं कि उनका मत उक्त उम्मीदवारों को पड़ा है जिसके पक्ष में उन्होंने मत डाला था। जब मत पड़ता है तो एक स्लिप मुद्रित होती है और सात सेकंड के लिए एक पारदर्शी खिड़की उम्मीदवार की क्रम संख्या, नाम तथा चुनाव चिन्ह उजागर होता है। इसके पश्चात स्लिप कटकर मुहर बंद वीवीपीएटी ड्रॉप बॉक्स में गिर जाती है। यह प्रणाली मतदाता को पेपर रसीद के आधार पर अपने मत को चुनौती देने की सुविधा प्रदान करती है। वीवीपैट के उपयोग के लिए नियम में संशोधन 2013 में किया गया। 2013 में सर्वोच्च न्यायालय ने वीवीपैट को चरणों में शुरू करने की अनुमति दी थी और इसे स्वतंत्र एवं निष्पक्ष चुनाव की अपरिहार्य ज़रूरत बताया था। न्यायालय ने अनुमान किया था कि वीवीपैट मतदान प्रणाली की परिशुद्धता सुनिश्चित करेगा और विवाद की स्थिति में मतों की हाथ से गिनती में भी सहायक होगा। वीवीपैट का प्रथम उपयोग 2013 में नागालैंड के नोकासेन विधानसभा चुनाव क्षेत्र में किया गया था। वीवीपैट का प्रथम उपयोग 2013 में नागालैंड के नोकासेन विधानसभा चुनाव क्षेत्र में किया गया था। वीवीपैट का प्रथम उपयोग 2013 में नागालैंड के नोकासेन विधानसभा चुनाव क्षेत्र में किया गया था और ईवीएम का पहला प्रयोग उन्नीस सौ अट्ठानबे में मध्य प्रदेश, राजस्थान यहाँ सब किया गया था और गोवा में पूर्ण रूप से किया गया था उन्नीस सौ निन्यानवे में। अगला सुधार, जेल या पुलिस हिरासत में रह चुका, रह रहा व्यक्ति चुनाव लड़ सकता है। वर्ष 2013 में सर्वोच्च न्यायालय में पटना उच्च न्यायालय के एक आदेश को बहाल रखा, जिसमें यह कहा गया था कि एक व्यक्ति को जेल या पुलिस हिरासत में होने की वजह से मतदान का अधिकार नहीं हो, वह निर्वाचक नहीं है। इसलिए संसद या विधानसभा चुनाव लड़ने के लिए जन प्रतिनिधित्व अधिनियम उन्नीस सौ इक्यावन में ये नए प्रावधान जोड़े गए। पहला प्रावधान स्पष्ट करता है कि मतदान से रोके जाने के कारण कोई व्यक्ति जिसका नाम मतदाता सूची में प्रविष्ट है, निर्वाचक होने से नहीं रोका जाएगा। दूसरा प्रावधान स्पष्ट करता है कि एक संसद सदस्य अथवा विधानसभा सदस्य तभी अयोग्य माना जाएगा जबकि वह इस अधिनियम के अंतर्गत अयोग्य हो, किसी अन्य आधार पर उसे अयोग्य नहीं माना जाएगा। परिणामतः जो व्यक्ति जेल में या पुलिस हिरासत में है उन्हें चुनाव लड़ने की अनुमति है।
ठीक। अगला सुधार, सिद्ध दोषी सांसदों, सिद्ध दोषी सांसदों एवं विधायकों की तत्काल अयोग्यता प्रभावी। 2013 में सर्वोच्च न्यायालय ने व्यवस्था दी कि अभियोग पत्रित सांसद और विधायक अपराध के लिए दोषी सिद्ध होने पर अपील के लिए तीन माह का नोटिस दिए जाने के बिना ही संसद या विधानसभा की सदस्यता से तत्काल प्रभाव से अयोग्य हो जाएँगे। न्यायालय की संबद्ध पीठ ने जनप्रतिनिधित्व अधिनियम उन्नीस सौ इक्यावन की धारा आठ चार को असंवैधानिक मानकर रद्द कर दिया। न्यायालय की संबद्ध पीठ ने जनप्रतिनिधित्व अधिनियम उन्नीस सौ इक्यावन की धारा आठ चार को असंवैधानिक मानकर रद्द कर दिया, जो सिद्ध दोष कानून बनाने वालों को उच्चतम न्यायालय में दोष सिद्धि अथवा सजा पर रोक के लिए अपील का प्रावधान करती थी। सर्वोच्च न्यायालय के उपरोक्त निर्णय को निष्प्रभावी करने के लिए जनप्रतिनिधित्व अधिनियम द्वितीय संशोधन एवं मान्यकरण विधेयक 2013 संसद में लाया गया। हालाँकि बाद में सरकार ने इस विधेयक को वापस ले लिया। अगला सुधार, ईवीएम एवं मतपत्रों पर उम्मीदवारों के फोटो। चुनाव आयोग के एक आदेशानुसार 1 मई 2015 के बाद होने वाले किसी भी चुनाव में ईवीएम एवं मतपत्रों पर उम्मीदवारों का फोटो, नाम तथा पार्टी चुनाव चिन्ह के साथ प्रकाशित रहेंगे ताकि इस बारे में मतदाताओं के भ्रम का निवारण हो सके। अच्छा जी, चुनाव आयोग ने यह संज्ञान लिया है कि कई बार एक ही चुनाव क्षेत्र में एक ही नाम से अनेक उम्मीदवार खड़े हो जाते हैं। यद्यपि दो या अधिक एक ही नाम वाले उम्मीदवारों के नाम के साथ उपयुक्त उपसर्ग लगाए जाते हैं। आयोग के विचार में मतदाताओं को मतदान के समय किसी भी प्रकार की सुविधा या भ्रम न हो, इसके लिए अतिरिक्त उपाय किए जाने आवश्यक हैं। आयोग ने व्याख्या की कि यदि कोई उम्मीदवार फोटो देने में विफल रहता है तब भी यह उसका नामांकन खारिज करने का आधार नहीं बनेगा। अगला, नकद दान की सीमा कम की गई। 2017 में बजट 2017 बजट में किसी व्यक्ति द्वारा किसी राजनीतिक दल को गुप्त रूप से दिए जाने वाले दान, भेंट राशि, चंदा की सीमा बीस हज़ार रुपये से कम करके दो हज़ार रुपये कर दी गई। इसका अर्थ यह हुआ कि अब राजनीतिक दल दान के रूप में किसी व्यक्ति से दो हज़ार रुपये से अधिक की राशि नहीं ले सकते हैं। हालाँकि दो हज़ार से कम राशि की प्राप्ति की सूचना राजनीतिक दल द्वारा निर्वाचन आयोग को देना अनिवार्य नहीं है। उनके लिए दो हज़ार रुपये से अधिक की दान राशि का हिसाब रखना अनिवार्य है। उनके लिए दो हज़ार रुपये से अधिक की दान राशि का हिसाब रखना अनिवार्य है।
अगला, कॉरपोरेट अंशदानों पर से कैप हटा हटा। 2017 बजट में किसी कंपनी के पिछले तीन वर्षों के शुद्ध लाभ का सात दशमलव पाँच प्रतिशत तक अंशदान की सीमा समाप्त कर दी गई है। इसका तात्पर्य यह हुआ कि अब कोई कंपनी किसी दल को कितनी भी धनराशि दान के रूप में दे सकती है। इसके अलावा अब कंपनी का ऐसे दान को अपने मुनाफे और घाटे के खाते में दर्ज कराने का दायित्व भी नहीं रहा। अगला, चुनावी बॉन्ड की शुरुआत। 2018 में केंद्र सरकार ने चुनावी बॉन्ड योजना की अधिसूचना जारी की। इस योजना की घोषणा 2017 के बजट में की जा चुकी थी। इसे राजनीतिक दलों को दिए जाने वाले नगद दान के विकल्प के रूप में प्रस्तुत किया गया। इसका उद्देश्य राजनीतिक वित्त पोषण अथवा फंडिंग में शुद्ध धनराशि के आगम और पूर्ण पारदर्शिता को प्रोत्साहित करना है। इस योजना की प्रमुख विशेषताएँ ये छः हैं। जैसे पहला चुनावी बॉन्ड का अर्थ है, चुनावी बॉन्ड का अर्थ है वचन पत्र, प्रॉमिसरी नोट के रूप में एक बॉन्ड जारी करना जो कि धारक का बैंकिंग इंस्ट्रूमेंट होगा और जिस पर देने वाले अथवा क्रय करने वाले का नाम अंकित नहीं होगा। दूसरा, चुनावी बॉन्ड किसी भी भारतीय नागरिक अथवा किसी ऐसे व्यक्ति या संस्थान द्वारा खरीदा जा सकता है जो भारत में निगमित अथवा स्थापित हों। तीसरा, चुनावी बॉन्ड का इस्तेमाल ऐसे राजनीतिक दलों को दान देने के लिए हो सकता है जिन्हें पिछले चुनाव में कुल मतों के कम से कम एक प्रतिशत मत प्राप्त हों, चाहे लोकसभा अथवा विधानसभा चुनावों में। चुनावी बॉन्ड का किसी अर्ह राजनीतिक दल द्वारा केवल एक अधिकृत बैंक के खाते के माध्यम से ही भुनाया जा सकता है। चुनावी बॉन्ड एक हज़ार रुपये, दस हज़ार रुपये, एक लाख रुपये, दस लाख रुपए तथा एक करोड़ रुपए के मूल्य वर्ग में जारी किए जाते हैं। तो एक, दो, तीन, चार, पाँच, पाँच मूल्य वर्ग हैं। एक हज़ार, दस हज़ार, एक लाख, दस लाख, एक करोड़। छठा, खरीदार द्वारा दी गई सूचना को अधिकृत बैंक गोपनीय रखता है, जिसे किसी भी प्राधिकारी को किसी भी कारण या उद्देश्य से नहीं बताया या साझा किया जा सकता। एक अपवाद सक्षम न्यायालय है जिसे उक्त सूचना किसी कानून लागू करने वाली एजेंसी द्वारा दायर किए गए आपराधिक मामले में ऐसी सूचना मांगने पर दी जाएगी। अगला, विदेशी वित्त पोषण फंडिंग की अनुमति। बजट 2018 में राजनीतिक दलों को विदेशी स्रोतों से चंदा या अंशदान प्राप्त करने की अनुमति दी गई है। अर्थात राजनीतिक दल अब विदेशी कंपनियों से चंदा प्राप्त कर सकते हैं।
उसी अनुरूप विदेशी अंशदान विनियमन अधिनियम 2010 में संशोधन कर दिया गया है। इस संशोधन के तहत विदेशी कंपनी की परिभाषा को संशोधित कर दिया गया है। अगला सुधार, चुनाव कानून संशोधन अधिनियम 2021। इस संशोधन अधिनियम में निम्नलिखित चुनाव सुधारों का प्रावधान है। पहला, इसने अलग अलग स्थानों पर एक ही व्यक्ति के कई नामांकन के खतरे को रोकने के लिए आधार पारिस्थितिकी तंत्र के साथ मतदाता सूची डेटा को जोड़ने में सक्षम बनाया। इसने अलग अलग स्थानों पर एक ही व्यक्ति के कई नामांकन के खतरे को रोकने के लिए आधार पारिस्थितिकी तंत्र के साथ मतदाता सूची डेटा को जोड़ने में सक्षम बनाया। दूसरा, इसने एक कैलेंडर वर्ष में एक जनवरी, एक अप्रैल, एक जुलाई और एक अक्टूबर को मतदाता सूची की तैयारी या संशोधन के संबंध में अर्हक तिथियों के रूप में निर्दिष्ट किया। पहले एक जनवरी को ही जो अठारह को हो गया माना जाता था, अभी क्या है, एक जनवरी, एक अप्रैल, एक जुलाई, एक अक्टूबर, इन चार बार बनेगा और उनका उस व्यक्ति का नाम मतदाता सूची में संशोधित किया जा सकता है। इससे पहले वर्ष की पहली जनवरी ही इस संबंध में अर्हता तिथि होती थी। तीसरा, इसने दूरस्थ स्थानों पर सेवारत मतदाताओं के जीवन साथी को अनुमति दी। सेवारत मतदाताओं में सेवारत योग्यता रखने वाले लोग शामिल हैं, जैसे कि सशस्त्र बलों के सदस्य या केंद्र केंद्र सरकार के कर्मचारी जो भारत के बाहर तैनात हैं, अपने निवासी निर्वाचन क्षेत्र में पंजीकृत हैं और उनके साथ रहने वाले उनके पति या पत्नी व्यक्तिगत रूप से या डाक मतपत्र के माध्यम से मतदान करते हैं। इस आशय के लिए इसने चुनाव कानूनों को लैंगिक तटस्थ बनाने के लिए पत्नी शब्द को पति पत्नी शब्द से प्रतिस्थापित किया, जिसको स्पाउस कहा जाता है। चौथा, यह मतगणना के प्रयोजन के लिए आवश्यक परिसरों की मांग को सक्षम बनाता है। मतदान मशीनों, वीवीपैट सहित और मतदान से संबंधित सामग्री को मतदान के बाद और सुरक्षा बलों और मतदान कर्मियों के आवास के प्रयोजन के लिए भी आवश्यक है। इससे पहले मतदान के बाद मतदान केंद्रों या मतपेटियों के भंडारण के रूप में उपयोग किए जाने के उद्देश्य से परिसर की मांग की अनुमति दी गई थी। दूसरे शब्दों में इस संशोधन अधिनियम ने परिसर की मांग के लिए आधारों का विस्तार किया है। तो ये रहा इस वीडियो का डिस्कशन। पूरा देखने के लिए धन्यवाद। नमस्कार, जय हिंद।